परिचय। ईरा के चाचा जी लंदन में रहते हैं। वह अपने रिश्तेदारों से मिलने भारत आए हुए हैं। वह ईरा से पहली बार मिल रहे हैं। वह ईरा, उसके दोस्तों, उसकी रुचियों तथा उसके पसंदीदा खाने के बारे में सब कुछ जानना चाहते हैं। इस अध्याय में आप अपने बारे में बताना सीख पाएँगे। आओ सीखें। दूसरों को अपना परिचय देना। अपने परिवार के बारे में दूसरों को बताना। अपने पसंदीदा खेल तथा खाने के बारे में दूसरों से चर्चा करना। मैं कौन हूँ?
हेलो, मैं ईरा हूँ। मैं एक लड़की हूँ। मैं छह साल की हूँ। मैं कक्षा एक में पढ़ती हूँ। मैं सुबह सात बजे स्कूल जाती हूँ। मैं दोपहर को एक बजे स्कूल से घर वापस आती हूँ।
मेरे परिवार में कौन-कौन है?
मेरे परिवार में पाँच सदस्य हैं। मेरे पापा, मेरी मम्मी, मेरे दादा, मेरी दादी तथा मैं। मेरे पास एक छोटा सा कुत्ता भी है। उसका नाम आइरिस है।
मेरी रुचियाँ क्या हैं?
मैं अपने दोस्त राहुल तथा प्रिया के साथ शाम को बाहर खेलने जाती हूँ। वे मेरे सबसे अच्छे दोस्त हैं। मैं उनके साथ बैडमिंटन खेलती हूँ। हम लुका छुपी भी खेलते हैं। खेलने के बाद हम साइकिल भी चलाते हैं। जब मैं वापस घर आती हूँ तो मैं चित्र बनाकर उसमें रंग भरती हूँ।
मैं क्या खाती हूँ?
अब रात के भोजन का समय हो गया है। मैं अपने परिवार के साथ खाना खाने जा रही हूँ। मेरी माँ ने मेरा सबसे पसंदीदा खाना पाव भाजी बनाई है। मैं आम तथा सेब भी खाऊँगी। मुझे फल बहुत पसंद हैं।
आओ खेलें, सही शब्दों को चुनकर रिक्त स्थानों को भरें। हमने क्या चर्चा की? हम अपना परिचय अपना नाम बताकर देते हैं। जब हम नए लोगों से मिलते हैं तो हम उन्हें अपने परिवार के बारे में भी बताते हैं। जब हम अपने दोस्तों से बातचीत करते हैं तो हम उनसे हमारे पसंदीदा खेलों तथा खाने की चर्चा करते हैं।
जानवरों को पानी चाहिए। क्या आप जानते हैं कि जानवरों को भी हमारी तरह प्यास महसूस होती है? बिना पानी के वे भी ज़िंदा नहीं रह सकते।
हमने क्या चर्चा की? हवा हमारे चारों ओर होती है। हवा जगह घेरती है। हवा में वज़न होता है। चीज़ें हवा की मौजूदगी में जलती हैं। पानी हमारे लिए आवश्यक है। जीवित रहने के लिए पौधों और जानवरों को पानी चाहिए।